हेलो एवरीवन, सिलाई फैशन में आपका स्वागत है। आज का नेक डिज़ाइन बिल्कुल हम न्यू बनाने वाले हैं, बिल्कुल latestNeck design है। तो हमने पहले सेंटर में एक लाइन खींची है और उसको छोटी छोटी प्लेट्स को उठाकर ऊपर की साइड हमको लेना है और सेंटर में सिलाई लगानी है। इस तरह से हम दोनों हाथों से प्लेट्स को उठाएँगे और उस पर सिलाई लगाते जाएँगे कि इस तरह आप छोटी छोटी प्लेट्स को उठाना और उस पर सीधे सीधे सिलाई लगा देना। ये नेक का डिज़ाइन तैयार होने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है और बिल्कुल न्यू डिज़ाइन है। तो हमने एक और ये पट्टी ले रखी है जो दो इंच चौड़ी है, इसको हमने डबल फोल्ड किया जिससे हम ताबीज़ वाला गला बनाएँगे। जो ताबीज़ वाली पट्टी होती है, तो ये न्यू ट्रिक से हम ताबीज़ वाली पट्टी बना रहे हैं। देखिए इस तरह आप इसको ऐसे फोल्ड करके मोड़ेंगे तो ये ताबीज़ वाला आपकी पट्टी तैयार हो जाएगी। तो ये मैंने सेफ्टी पिन से रोका है क्योंकि ये जो फैब्रिक है बहुत सिल्कीन है, तो आप इस तरह रोक सकते हैं अगर आपका फैब्रिक कॉटन का नहीं है। अब हम नेक का सेंटर लेंगे और पट्टी का सेंटर लेंगे और एक कच्ची सिलाई लगा देंगे। कच्ची सिलाई लगाने से हमारी जो फिनिशिंग है वो अच्छी आएगी। तो हम सीधी एक कच्ची सिलाई लगाएँगे जो जिसको हम बाद में निकाल देंगे। अब हम साइडों से सिलाई लगाएँगे। देखिए सीधी हम सिलाई लगाते जाएँगे और जो हमारी प्लेट्स हैं उसको हाथ से ठीक करते रहना है ताकि जो हमारी प्लेट्स हैं वो सीधी आए। अब हम इस पिन को निकाल देंगे। ताबीज वाले गले की नेक की शेप देकर हम इस पर सिलाई लगा देंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इस तरह हम सीधी सिलाई लगाएँगे तो हमारी ये पट्टी भी कंप्लीट हो जाएगी। अब रॉन्ग साइड पे हम मैंने एक और भी पट्टी ले रखी है जिसे हम अटैच करेंगे। तो नेक पे इस पट्टी को मैं अटैच कर रही हूँ रॉन्ग साइड पर। तो पूरी पट्टी अटैच हो चुकी है। अब हम राइट साइड पर इस पे फोल्ड करेंगे और एक सिलाई लगाते जाएँगे। आप इसमें बुकरम का भी यूज कर सकते हैं, मैंने सिर्फ फैब्रिक लिया है। तो देखिए ऐसे हम फोल्ड करते जाएँगे और लंबी सिलाई लगाते जाएँगे।